आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं Oppo Reno 8T और भाई साहब इसकी आप डिजाइनिंग देखोगे और ये जो डिस्प्ले है काफी ज्यादा यहाँ पे मजेदार है। पर क्या आपको पता है दोस्तों, जितनी अच्छी इसकी डिजाइन है ना, उससे कई गुना ज्यादा इसके अंदर आपको Hidden Features मिलते हैं जो कि शायद आपको नहीं पता होगा। अगर आपने ये मोबाइल फोन खरीद लिया है या फिर खरीदने की सोच भी रहे हो ना, तो यार ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज्यादा जरूरी हो सकता है। तो इसको क्या है ना, अच्छी तरह से समझने के लिए वीडियो को एंड तक ध्यान से देखते रहिए, क्योंकि ये आपके लिए बहुत ही ज्यादा यूजफुल हो सकता है। तो सबसे पहला हिडन फीचर मैं आपको बताता हूं जो कि काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग है। इसके लिए आपको जाना होगा सेटिंग्स के अंदर, और जैसे यहाँ पे आते हैं तो यहाँ पे एडिशनल सेटिंग्स का ऑप्शन मिल जाता है। और यहाँ पे देखिए मैं नीचे लेके चलता हूँ और ये देखिए गेस्चर एंड मोशन, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है और जो एयर गेस्चर है इसके ऊपर आपको क्लिक करना है, ठीक है ना। अब यहाँ पे देखिए दोस्तों, आपकी बार ओप्पो ने जो सिस्टम दिया है, जैसे कि आंसर और म्यूट कॉल, मतलब जो आपके आंसर आती है, जैसे कि कॉल आती है उसको आप म्यूट करना चाहते हो तो यहाँ पे इसको ऑन कर लेना, ठीक है ना। जैसे ही आप ऐसे नीचे करोगे तो आपकी जो यहाँ पे कॉल है वो म्यूट हो जाएगी। यहाँ पे आपको सिखा देगा कि आपको कैसे करना है सब कुछ, और लर्न गेस्चर्स के ऊपर जाकर यहाँ पे आप सीख भी सकते हो कि हमको ये सब कुछ कैसे करना है। मतलब स्क्रीन से दूर से ऐसे करोगे तो भी आपका मोबाइल जो है म्यूट वगैरह हो जाएगा। और यहाँ पर देखोगे स्क्रॉल अप डाउन, यहाँ पे इसके ऊपर क्लिक करते हो तो इसको ऑन कर लीजिए। अब जैसे कि आप यूट्यूब, फेसबुक वगैरह पे वीडियोस देख रहे हो तो आप ऐसे ऊपर नीचे उनको कर सकते हो। तो यार ये भी काफी अच्छा ऑप्शन आपको मिल जाता है। और कौन कौन से ऐप के अंदर आपको सपोर्ट कराना है वो यहाँ पे आप चूज कर सकते हो। अभी यहाँ पे देख सकते हो फेसबुक और यूट्यूब हमने कर रखा है, तो ये भी यार काफी मजेदार देखने को मिल जाता है। और यहाँ पे प्ले और पॉज वीडियोस, यानी कि आपकी वीडियो चल रही है, ठीक है ना, तो आप उसको ऐसे करोगे तो यहाँ पे आपकी वीडियो बंद हो जाएगी और ऐसे करोगे तो चालू हो जाएगी। ये देख सकते हो, यहाँ पे सीख सकते हो और इसको ऑन कर सकते हो। तो यार ये चीजें जो है ना बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग बना देती है आपके मोबाइल फोन को। तो यार इसके लिए वीडियो को लाइक तो बनता ही है। तो चलिए दोस्तों, अब मैं आपको बताता हूं कि आप चाहते हो कि मुझे एक साथ में दो ऐप्स को यूज करना है। जैसे कि आप चाहते हो कि यार मुझे यूट्यूब भी चलाना है और साथ में व्हाट्सएप पर चैटिंग भी करनी है, तो ये सब कुछ कैसे कर सकते हो, इसके लिए मैं आपको बहुत ही अच्छी चीज बताता हूँ। जैसे कि मैं यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ एक चीज, जैसे यूट्यूब ओपन करते हैं हम। अब आपको क्या करना है, थ्री फिंगर से ऐसे ऊपर लेके जाना है, ठीक है। अब थ्री फिंगर से ऐसे ऊपर लेके गए हम, ठीक है। अब जैसे कि मैं यहाँ पे कॉल को ओपन कर लेता हूँ एग्जाम्पल के लिए, तो आप देख सकते हो यहाँ पे कॉल भी चल रहा है और यहाँ पर ऊपर यूट्यूब को भी आप चल रहा है चला सकते हैं। जैसे कि यूट्यूब ऊपर चलता रहेगा और यहाँ पे कॉल वगैरह में बात कर सकते हो। और इसको बड़ा छोटा करना चाहो तो यहाँ पे बड़ा कर सकते हो, जैसे कि मैं यूट्यूब को थोड़ा बड़ा कर लिया। और यहाँ पे पूरा यूट्यूब रखना चाहते हो तो ऐसे करोगे पूरा यूट्यूब आ जाएगा। तो कुछ इस तरह से आप एक साथ में दो ऐप्स को भी चला सकते हो। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको बताता हूँ कि जैसे डबल टैप करते हैं तो स्क्रीन ऑफ हो जाती है और डबल टैप करते ही स्क्रीन ऑन कैसे हो जाएगी, तो ये आपके लिए मैं बताता हूँ, क्योंकि यहाँ पे काफी मजा आता है अगर आपको ऑन वगैरह करना है तो इसके लिए आपको ऐसे स्क्रीन के ऊपर ऐसे टैप करके रखना है, साइड में जाना है, ये देखिए मोर का ऑप्शन मिल जाएगा। अब यहाँ पे देखिए रेस टू एक, इसका क्या मतलब है, ये भी बहुत ही ज्यादा यूजफुल है। और डबल टैप टू इसको कर लीजिए और नीचे जाना है और ये देखिए और डबल टैप टू लॉक। अब मैं दिखाता हूँ आपको, ये देखिए डबल टैप किया हमने, स्क्रीन ऑफ हो चुकी है। डबल टैप करेंगे स्क्रीन ऑन हो जाएगी, आप देख सकते हो। और जो मैंने आपको रेस्ट टू वे का ऑन कराया उसका मतलब ये है जैसे कि आपका मोबाइल पड़ा है, ठीक है ना, आपको कुछ नहीं करना, सिंपली मोबाइल को ऐसे उठाना है। हमने ना तो कहीं स्क्रीन के ऊपर टैप किया ना बटन को प्रेस किया, बस आपने मोबाइल को उठाया और आपकी स्क्रीन ऑन हो जाएगी। तो ऐसे आप ऑफिस वगैरह के अंदर बैठे रहोगे तो आप मोबाइल उठाते ही आपकी जो स्क्रीन ऑन हो जाएगी। तो यार ये भी आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल हो सकता है, इसको भी आप ज़रूर ट्राई कर सकते हो। दोस्तों क्या आपको पता है इसके अंदर आपको 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट देखने को मिलता है। तो उसके अंदर क्या डिफरेंस है 90 हर्ट्ज, 60 हर्ट्ज, 120 हर्ट्ज, और इसको अगर ऑन करना चाहे तो कैसे कर सकते हैं। इसके लिए आपको जाना होगा डिस्प्ले के अंदर और यहाँ पे आओगे तो और भी आपको काफी सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। जैसे कि मैं डार्क मोड कर लेता हूँ यहाँ पे। अब हमने जैसे ही डार्क मोड किया तो आपका जो मोबाइल है पूरा ब्लैक हो जाएगा और इससे बैटरी भी काफी ज्यादा बचने वाली है। तो आप इसको ऑन कर सकते हो और उसका शेड्यूल भी कर सकते हो कि आपको मतलब रात होते ही डार्क मोड हो जाएगा और दिन होते ही ऑटोमेटिकली यहाँ पे लाइट मोड हो जाएगा। तो वो अपनी मर्जी से आप यहाँ पे कस्टमाइज कर सकते हो। और जैसे कि मैं बताता हूँ आपको, यहाँ पे देखिए नीचे ब्राइटनेस का ऑप्शन मिल जाता है और यहाँ पे देखिए स्क्रीन के जो कलर्स है ना, आप उनको भी अपनी मर्जी से कर सकते हो। जैसे नेचुरल कर लीजिए, विविड कर लीजिए, वार्मर कर लीजिए, अपनी मर्जी से जैसे करना चाहते हो वैसे इनको स्क्रीन को रख सकते हो। और मैं एक चीज़ और दिखाता हूँ आपको दोस्तों, जैसे कि आप बैक जाओगे तो यहाँ पे आई कंफर्ट का ऑप्शन मिल जाता है, यानी कि आप मोबाइल के अंदर चैटिंग वगैरह ज़्यादा करते हो तो यार ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल हो सकता है। जैसे कि आप चैटिंग करते हो या फिर मोबाइल में पढ़ाई करते हो तो इसको ज़रूर ऑन कर लेना, इससे आपकी जो आंखें हैं ना वो यार ख़राब नहीं होंगी। तो इसको भी आप ज़रूर ट्राई कर सकते हो। और जैसे आप बैक जाओगे तो यहाँ पे देखिए नीचे आपको यहाँ पे फॉन्ट का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पे आपको काफ़ी मतलब जो फॉन्ट है उनको चेंज कर सकते हो और इनके साइज वगैरह बढ़ाना चाहो तो वो भी बढ़ा सकते हो। डिस्प्ले की साइज को भी बढ़ाना चाहो तो बढ़ा सकते हो, जैसे कि स्मॉल कर लिया, लार्ज कर लीजिए, स्टैंडर्ड मतलब जो डिस्प्ले की साइज है उसको भी आप बड़ी छोटी कर सकते हो। तो ये सब जो नॉर्मल चीज़ें आप नीचे जाना है और ये देखिए स्क्रीन रिफ्रेश रेट, अब इसके ऊपर क्लिक किया, जैसे कि मैंने हाई कर रखा है, 120 हर्ट्ज कर रखा है, तो आप इसको यहाँ पे कम भी कर सकते हो, सिक्सटी हर्ट्ज भी, भी कर सकते हो। तो इनके अंदर डिफरेंस क्या है दोस्तों, इसके अंदर डिफरेंस ये है कि हाई के ऊपर रखते हो तो जो बैटरी है वो थोड़ी सी ड्रेन ज़्यादा होती है और यहाँ पे इसके अंदर कम होती है। तो ये क्या है ना दोस्तों, जब भी आपके कोई ज़रूरी काम हो, गेमिंग वगैरह करते हो तो आपको 120 हर्ट्ज पे रखना चाहिए, नहीं तो आप यहाँ पे 60 हर्ट्ज पर भी रख सकते हो। तो ये अपनी मर्जी से चूज कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों अब मैं आपको कुछ स्क्रीनशॉट से रिलेटेड बताता हूँ। जैसे कि आप सेटिंग्स के अंदर जाते हो तो यहाँ पे पावर बटन और वॉल्यूम डाउन बटन से आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो, आपको पता होगा। पर जैसे कि आप थ्री फिंगर से ऐसे करोगे तो स्क्रीनशॉट आ जाएगा और स्क्रॉल का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है, यानी कि एक लंबा स्क्रीनशॉट लेना है तो आप एक लंबा स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। मैं दिखाता हूँ आपको, ये देखिए एक ही फोटो के अंदर मैंने इतना लंबा स्क्रीनशॉट ले लिया है। तो कुछ इस तरह से आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। और एक तरीका और बताऊं तो यहाँ पे मैं दिखाता हूँ, जैसे कि आपको थ्री फिंगर से ऐसे प्रेस करके रखना है, ये देखिए अब आपको जहां से भी स्क्रीनशॉट लेना है इजीली आप यहां से स्क्रीनशॉट ले सकते हो, जहां से भी आप यहां पे चूज कर सकते हो। तो यार काफी अच्छे अच्छे तरीके आपको स्क्रीनशॉट के देखने को मिल जाते हैं। तो चलिए दोस्तों मैं आपको एक बहुत ही मजेदार चीज बताता हूं। जैसे कि आप ऊपर बैटरी के परसेंटेज देखना चाहते हो या फिर जो इंटरनेट की स्पीड है उसको आप ऊपर शो कराना चाहते हो या फिर दोस्तों एक चीज़ और भी बहुत ही इंटरेस्टिंग बताने वाला हूँ, जैसे कि आपके ऊपर कोई भी नोटिफिकेशन आया हुआ है, ठीक है ना, आप इसको क्लियर कर देते हो तो वो क्लियर हो जाता है, पर आप चाहते हो कि यार मेरे पास पूरी हिस्ट्री मौजूद रहनी चाहिए एक महीने की या फिर एक साल, आप कभी भी जाकर देखोगे यार किसका मैसेज आया था, कब आया था, तो पूरी की पूरी हिस्ट्री आपके पास मौजूद रहेगी। उसके लिए आपको एक सेटिंग को ऑन करना रहता है, तो इसके लिए आपको जाना होगा सेटिंग्स के अंदर और यहाँ पे देखिए नोटिफिकेशन एंड स्टेटस बार का ऑप्शन मिल जाएगा। अब यहाँ पे सबसे पहले स्टेटस बार के ऊपर लेकर चलता हूँ। अब देखिए बैटरी का स्टाइल, जो बैटरी का स्टाइल है उसको भी आप चेंज कर सकते हो, जैसे वर्टिकल कर लीजिए, लूप कर लीजिए, ये लूप वाला काफ़ी अच्छा लगता है वैसे तो वो अपनी मर्जी से आप जैसे भी रखना चाहो वैसे इनको रख सकते हो। और यहाँ पे देखिए बैटरी के परसेंटेज है वो अभी do not show है, तो आप बैटरी के बाहर दिखाना चाहते हो परसेंटेज को, बैटरी के अंदर दिखाना चाहते हो वो भी यहाँ पे आप शो करा सकते हो। और ये देखिए रियल टाइम नेटवर्क स्पीड, इसको ऑन करने से दोस्तों आपकी जो इंटरनेट की स्पीड है वो ऊपर शो होने लग जाएगी कि कितनी एमबी पर सेकंड आपका जो इंटरनेट है वो चल रहा है। और यहाँ पे देखिए मोर सेटिंग्स का ऑप्शन मिल जाता है। अब यहाँ पे देखिए सबसे नीचे आपको दिख जाएगा नोटिफिकेशन हिस्ट्री, इसको यहाँ पे ऑन कर लेना है। अब मैं आपको एग्जाम्पल के लिए दिखाता हूँ, जैसे कि मैं यहाँ से क्लियर करता हूँ तो ये देखिए जो भी मैंने क्लियर किया वो यहाँ पर आ चुका है। तो यहाँ पर आप कुछ भी क्लियर करोगे, आपके पास कोई भी मैसेज वगैरह आया हुआ है तो आप उसको क्लियर करोगे तो पूरी की पूरी हिस्ट्री आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। तो यार ये आपके लिए फ्यूचर के अंदर बहुत काम आ सकता है, तो यार इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब तो यार बनता ही है। तो चलिए दोस्तों मैं आपको बताता हूँ, जैसे कि आप स्क्रीन के ऊपर ऐसे टैप करके रखते हो तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा ट्रांजिशन का ऑप्शन, ठीक है ना। अब जैसे कि आप नॉर्मल इधर ऐसे ऐसे करते हो तो एकदम नॉर्मल सा होता है, तो यहाँ पर आप इसको काफी इंटरेस्टिंग बना सकते हो। जैसे कि ये देखिए रोल के अंदर कर लीजिए, क्यूब के अंदर कर लीजिए, या फिर फ्लिप के अंदर करोगे तो और भी ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो जो भी आपको अच्छा लगता है वो यहाँ पे कर सकते हो अपनी मर्जी से, ताकि आपका जो मोबाइल है काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे अच्छा हो जाएगा अगर आप इधर उधर करते हो तो। ये देखिए रोल वाला काफ़ी इंटरेस्टिंग है, तो जो भी आपको अच्छा लगता है वो यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों अब मैं आपको इस मोबाइल के सबसे बेस्ट Hidden Features बताता हूँ। जैसे कि आपको जाना होगा सेटिंग्स के अंदर और ये देखिए वॉलपेपर एंड स्टाइल का ऑप्शन मिल जाता है। अब यहाँ पर आपको काफी सारे वॉलपेपर्स मिल जाएंगे, तो आप यहाँ पे अपनी मर्जी से ये जो वॉलपेपर्स है इनको अप्लाई कर सकते हो। पर दोस्तों मैं जो बताने वाला हूँ, जैसे कि ऑलवेज ऑन डिस्प्ले के अंदर जाना है, अब यहाँ पे इसको टर्न ऑन भी कर सकते हो। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों आपकी जो यहाँ पे बैटरी की जो मतलब स्क्रीन बंद रहेगी फिर भी टाइम वगैरह शो होता रहेगा, बैटरी के परसेंटेज शो होंगे और जो नोटिफिकेशन आए हुए हैं वो शो होंगे, और जो म्यूजिक प्लेबैक है मतलब यहाँ पे बज रहा है वो भी यहाँ पे शो हो जाएगा। और यहाँ पे देखिए ट्रिप्स जो फूड वगैरह के हैं वो भी यहाँ पे मतलब अगर मैप वगैरह ऑन है आपके, तो ये भी यार दोस्तों काफी अच्छी अच्छी चीजें मिल जाती है। और आप यहाँ पे ऐप को भी अप्लाई कर सकते हो, जो भी ऐप यहाँ पे रखना है उन ऐप को यहाँ पे कर सकते हो। तो यार ये आपकी बार जो है यहाँ पे ऑलवेज ऑन डिस्प्ले है, इसके अंदर आपको काफी सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं। और यहाँ पर देखिए दोस्तों अपनी फोटो लगा सकते हो, देखिए यहाँ पे अपनी फोटो लगा सकते हो, रंगोली बना सकते हो, जो भी आप करना चाहो वो कर सकते हो। जैसे कि मैं यहाँ पे एग्जाम्पल के लिए दिखाता हूँ, मैं यहाँ पे अपनी मर्जी से रंगोली बनाता हूँ, ठीक है ना। ये देखिए कुछ इस तरह से अलग अलग कलर के अंदर आप यहाँ पे रंगोली बना सकते हो। ये देखिए अलग अलग जो भी आपको अच्छा लगता है वो यहाँ पे रंगोली बना के सेट कर दीजिए। अब यहाँ पे कुछ इस तरह से होगी, मैं अप्लाई करके दिखाई देता हूँ आपको। ये देखिए जैसे मैंने स्क्रीन को ऑफ किया तो कुछ इस तरह से यहाँ पे आपकी जो रंगोली है वो शो हो जाएगी। तो यार ये काफ़ी अच्छा ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है यहाँ पे ऑलवेज ऑन डिस्प्ले के अंदर आप अपनी मर्जी से इन चीज़ों को कस्टमाइज कर सकते हो। और भी आपको काफ़ी अच्छे अच्छे ऑप्शंस मिल जाएंगे। यहाँ पे अपना नाम वगैरह भी लिख सकते हो, जैसे जैसे कि ये देखिए यहाँ पे कोई भी नाम वगैरह लिखना चाहो तो नाम भी लिख सकते हो। तो यार काफ़ी अच्छा ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है। और बैक आओगे तो यहाँ पे थीम्स मिल जाएगी, यहाँ पे अच्छी अच्छी थीम्स वगैरह डाउनलोड करके आप यहाँ पे लगा सकते हो। और यहाँ पे देखिए फ़ॉन्ट का ऑप्शन मिल जाएगा। और ये देखिए आइकन, यहाँ पे आइकन के जो साइज वगैरह है उनको भी आप बड़ी या छोटी कर सकते हो। जैसे कि मैं दिखाता हूँ आपको, ये देखिए जैसे कि यहाँ पे इसको बड़ा कर लेते हैं, ये देखिए आइकन की साइज़ बड़ी हो चुकी है। और यहाँ पे जो ऐप के नेम है उनको भी आप बड़ा छोटा करना चाहो, ये देखिए नेम देख पा रहे होंगे यहाँ पे बड़े हो चुके हैं, छोटे करना चाहो छोटे हो जाएंगे। और आप चाहते हो कि मुझे नेम को हाइड करना है, दिखाना ही नहीं है, तो ये देखिए नेम हाइड भी हो जाएंगे। और इनका पूरा ही शेप चेंज करना चाहते हो तो मटेरियल के अंदर कर दीजिए, देखिए कुछ इस तरह से हो जाएंगे। पेबल के अंदर कुछ इस तरह से हो जाएंगे। कस्टम के अंदर दोस्तों आप इनका पूरा चेंज कर सकते हो शेप, ये देख सकते हो कैसे भी करना है वैसे इनको रख सकते हो, जो भी आपको अच्छा लगता है। तो यार आपकी जैसे भी मतलब आप रखना चाहते हो वैसे इनको रख सकते हो। और यहाँ पे मिल जाएगा कलर्स का ऑप्शन दोस्तों, जैसे कि आपके ऊपर मैं दिखाता हूँ ब्लू कलर के अंदर है, ठीक है ना। तो आप चाहते हो यार मुझे ब्लू कलर के अंदर अच्छे नहीं लगते, मैं तो मेरी मर्जी से करने वाला हूँ, तो यहाँ पे ये कलर करके दिखाते हैं आपको। ये देखिए कुछ इस तरह का हो जाएगा ये कलर। तो आपको जो अच्छा लगता है, जो भी कलर आपका फेवरेट है उस कलर को आप यहाँ पे कस्टमाइज कर सकते हो, जो भी कलर आप रखना चाहो वो रख सकते हो। और अगर बैक जाओगे क्विक सेटिंग्स का ऑप्शन मिल जाएगा, यानी कि जैसे कि आपके जो भी यहाँ पे मोबाइल डाटा या साइलेंट मोड वाला है, आप इनका भी शेप चेंज करना चाहते हो तो ये देखिए कुछ इस तरह से कर दीजिए। ये देखिए ये ऐसे हो चुके हैं। तो आपको जो अच्छा लगता है, जो भी शेप आपको फेवरेट है वो ऐसे आप कर सकते हो। देखिए जैसे भी आप रखना चाहो वैसे इनको रख सकते हो। तो यार ये काफ़ी अच्छा ऑप्शन आपको मिल जाता है। और जो फिंगरप्रिंट एनिमेशन वगैरह है वो भी यहाँ पे देखिए काफ़ी यूनिक एंड काफ़ी अलग अलग देखने को मिल जाते हैं। जैसे कि ऐसे रख लीजिए, जब भी आप फिंगरप्रिंट यहाँ पे करोगे तो कुछ इस तरह का शो होगा। ये देखिए, ये देखिए जो भी आपको अच्छा लगता है वो यहाँ पे अप्लाई कर लीजिए। ये वाला काफ़ी इंटरेस्टिंग सा लगता है। और नन करना यानी कि आपको करना ही नहीं है तो आप यहाँ पे नन भी कर सकते हो। तो ये वाला आप जरूर ट्राई कर सकते हो। और अगर यहीं से आप बैक जाओगे ना तो भाई एज लाइटिंग का ऑप्शन मिल जाता है। एज लाइटिंग के अंदर दोस्तों जैसे आपके पास कोई नोटिफिकेशन आएगा ना, आपकी स्क्रीन ऑफ रहेगी तो कुछ इस तरह की लाइट शो होगी। ये देखिए यहाँ पे लाइट शो हो रही होगी, ये देखिए आपको जो भी लाइट पसंद है वो आप अपनी मर्जी से कर सकते हो। और आपके पास जो भी नोटिफिकेशन आएगा तो कुछ इस तरह की लाइट होगी जो कि आपके मोबाइल को काफी अच्छा बना देती है। तो दोस्तों आप देख पा रहे होंगे जैसे कि मैं इधर से करता हूं तो बैक हो जाता है, ऐसे होम स्क्रीन वगैरह रिसेंट शेप्स वगैरह कुछ इस तरह से आते हैं। तो आप चाहते हो कि यार मुझे नीचे बटन चाहिए, ये सब कुछ नहीं चाहिए, या फिर आपके बटन हैं तो जैसे मैंने कर रखा है अभी, ये कैसे कर सकते हो, इसके लिए आपको जाना होगा सेटिंग्स के अंदर। और यहाँ पे देखिए आपको मिल जाएगा एडिशनल सेटिंग का ऑप्शन। यहाँ पे सिस्टम नेविगेशन पे जाना है और यहाँ पर आप बटन को चूज कर सकते हो। देखिए यहाँ पे बटन आ जाएंगे तो आप यहाँ पे नीचे देख सकते हो बटन्स वगैरह आ चुके हैं। तो आप बैक जाओगे तो यहाँ पर देखिए बटन आ जाएंगे। तो कुछ इस तरह से यहाँ पे बटन को रखना चाहो तो बटन को भी आप रख सकते हो। तो चलिए दोस्तों मैं आपको एक मजेदार ट्रिक बताता हूँ। जैसे कि आपका कोई दोस्त आपसे मोबाइल मांगता है कि यार भाई मुझे सिर्फ कॉल करनी है और कुछ भी नहीं करना, पर अगर आपको शक है कि यार ये कॉल का बोल के कोई दूसरे ऐप्स वगैरह ना छेड़ ले, इसके लिए मैं आपको बहुत ही अच्छी ट्रिक बताता हूँ। जैसे कि आपको जाना होगा सेटिंग्स के अंदर और यहाँ पे देखिए थोड़ा नीचे जाइए, पासवर्ड एंड सिक्योरिटी का ऑप्शन मिल जाएगा। अब यहाँ से आप lock screen, face lock, fingerprint वगैरह लगा सकते हो, पर जो मैं बताने वाला हूँ उसके लिए जाना होगा सिस्टम सिक्योरिटी के अंदर और यहाँ पे सबसे नीचे जाना है, पिन ऐप्स का ऑप्शन मिल जाएगा, इसको ऑन कर लीजिए, ठीक है ना।
यहाँ पर इसको ऑन करने के लिए आपको नेविगेशन को ऑन करना रहेगा कि जैसे कि बटन्स को ज़रूरी है रखना, आपको बटन्स ही रखना पड़ेंगे अगर उसको आप ऑन करना चाहते हो। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसको ऑन कर लिया है, अब ये पिन हो चुका है। अब जैसे कि मैं एग्जांपल के लिए मैंने किसी को कॉल के लिए दिया है तो आपको थ्री डॉट पे क्लिक करना है और इसको पिन कर देना है। अब ये पिन हो चुका है, ठीक है ना। अब आप जिसको इसको जितना भी चलाना चाहो वो चला सकते हो, पर बैक जाना चाहोगे तो नहीं जा पाओगे। देखिए किसी भी बटन को प्रेस कर लीजिए, बैक नहीं जा पाओगे। अगर बैक जाना है तो बैक बटन और जो रेस्टेंट स्टेप्स वाला बटन है इनको साथ में से प्रेस करके रखोगे। अभी ऐप अनपिन हो चुका है, बैक जा सकते हो। तो आप सोच रहे होंगे यार ऐसे तो कोई भी बैक चला जाएगा, पर दोस्तों यहाँ पर जब तक आप लॉक नहीं करोगे, यानी कि आप लॉक भी कर सकते हो, यानी कि जब तक लॉक नहीं खोलोगे तब तक आप इस ऐप को अनपिन नहीं कर पाओगे। और दोस्तों यहाँ पे लॉक अगर आपने मोबाइल के पहले से लगा रखा है तो ये ऑटोमेटिकली आपके लग जाएगा। तो यार ये काफ़ी अच्छा ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है। तो चलिए दोस्तों मैं आपको बताता हूँ, आप अगर कोई फोटोज वीडियोस वगैरह छिपाना चाहते हो, किसी ऐप के लॉक लगाना चाहते हो या फिर किसी ऐप को आप हाइड करना चाहते हो तो कैसे कर सकते हो। इसके लिए आपको जाना होगा सेटिंग्स के अंदर और ये देखिए प्राइवेसी का ऑप्शन मिल जाता है। अब यहाँ पे देखिए प्राइवेसी के अंदर जाना है, यहाँ पे ऐप लॉक के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर गोट इट करके यहाँ पे किसी भी ऐप के आप लॉक लगा सकते हो। देखिए जिसके भी लॉक लगाना है उस ऐप को यहाँ पे लॉक लगा सकते हो और यहाँ से पहले इसको ऑन करना रहेगा, सेटिंग्स के अंदर जाना है। अब यहाँ पे आपको लॉक लगाना है जो भी आप लॉक लगाना चाहते हो और यहाँ पे हाइड ऐप्स का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पर आप किसी भी ऐप को हाइड कर सकते हो और उन हिडन ऐप्स को देखने के लिए जैसे कि यहाँ पे कुछ नंबर शो हो जाएंगे आपको, वो नंबर यहाँ पे आप लगा के यहाँ पे आपके डायलर के अंदर उनको भी आप देख सकते हो। जैसे कि ये देख सकते हो यहाँ पे कुछ नंबर्स आएंगे, उन नंबर्स को आप यहाँ पे डायल करोगे तो आपके जो हिडन ऐप्स है वो शो हो जाएंगे। और यहाँ पे प्राइवेट सेव का ऑप्शन मिल जाता है, यहाँ पे भी पासवर्ड वगैरह लगाने हैं, अच्छे खासे पासवर्ड लगा लीजिए ताकि आपकी कोई भी प्राइवेसी है वो लीक ना कर पाए। तो यहाँ पे आप कोई भी फोटोज वीडियोज वगैरह छिपाना चाहते हो तो आसानी से छिपा सकते हो। तो यार काफी अच्छा ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है। चलिए दोस्तों मैं आपको एक चीज बताता हूँ, जैसे कि आपका ये मोबाइल है, आप यहाँ से ऐसे करोगे तो ये देखिए कुछ इस तरह से ओपन हो जाएगा। यहाँ से आप डायरेक्ट स्क्रीनशॉट ले सकते हो, स्क्रीन रिकॉर्डिंग करना चाहते हो तो यहाँ से कर सकते हो और स्क्रीन जो ट्रांसलेट है उसको भी यहाँ पे कर सकते हो, जो भी आपको ट्रांसलेट वगैरह करना है। और भी काफी सारे ऑप्शन मिल जाएंगे, कैलकुलेटर वगैरह, या फिर आपको एडिट करना चाहते हो यानी कि जो भी ऐप आपको यहाँ पे रखना है उस ऐप को यहाँ पे रख सकते हो, तो ये आपके शो हो जाएगा और ये आपके मोबाइल को काफी आसान बना देता है चलाने के अंदर। तो आपके यहाँ पे अगर ऑन नहीं है, ऑन करना चाहते हो तो कैसे कर सकते हो, जैसे कि इसके लिए आपको जाना होगा सेटिंग्स के अंदर और यहाँ पे आपको मिल जाएगा स्पेशल फीचर का ऑप्शन और यहाँ पे देखिए आपको मिल गया इसमें यहाँ पे साइड बार। अब यहाँ पे इसका अगर आपके ऑफ है तो ऑन कर लीजिए और अगर आपको ऑफ करना है तो इसको आप ऑफ भी कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों मैं आपको बताता हूँ, जैसे कि आप वीडियो कॉल करते हो व्हाट्सअप वगैरह पे, क्योंकि व्हाट्सअप पे आपको कोई भी फिल्टर वगैरह देखने का ऑप्शन नहीं मिलता है, तो उसके अंदर आप अगर थोड़ा बहुत गोरा दिखना चाहते हो तो कैसे दिख सकते हो। जैसे कि आपको जाना होगा एडिशनल सेटिंग्स के अंदर, यहाँ पे सेटिंग्स के अंदर आना पहले, अब यहाँ पे एडिशनल सेटिंग्स के अंदर आना है और यहाँ पे नीचे जाना है, देखिए रीटच अपीयरेंस इन कॉल्स। अब यहाँ पे इसको आप स्ट्रॉन्ग कर सकते हो। स्ट्रॉन्ग करोगे तो दोस्तों आपका जो यहाँ पे आप गोरे चिट्टे दिखने वाले हो और यहाँ पे ऐप सपोर्टेड का भी ऑप्शन मिल जाएगा। मेरे मोबाइल में भी व्हाट्सअप है नहीं, तो आपके जब भी व्हाट्सअप होएगा तो आप व्हाट्सअप को यहाँ पे ऑन कर दीजिए, यहाँ पे काफी गोरे चिट्टे अगले वाले को दिखने वाले हो। और बैक जाओगे तो यहाँ पे काफी सारी और भी चीजें हैं, जैसे कि मैं आपको बताता हूँ।
ये देखिए यहाँ पे नीचे जाना है ओटीजी कनेक्शन, यानी कि जब भी आप अपने मोबाइल के अंदर पेन ड्राइव वगैरह लगाते हो ना, तो आप सोच रहे हो कि यार हमारे मोबाइल के अंदर ये पेन ड्राइव चल क्यों नहीं रही है, तो दोस्तों इसको ऑन करना रहता है। जब तक इसको ऑन नहीं करोगे तब तक आप पेन ड्राइव वगैरह नहीं चला सकते। और यहाँ पे इस माउस वगैरह से अपने मोबाइल को चलाना चाहते हो तो भी आपको ओटीजी कनेक्शन को ऑन करना पड़ेगा। चलिए दोस्तों अब मैं आपको एक बहुत ही मजेदार चीजें बता दूं, जैसे कि यहाँ पे सेटिंग्स के अंदर आपको मिल जाएगा digital wellbeing and parental control. इसका मतलब ये है कि दोस्तों आप पूरी डिटेल देखना चाहते हो कि मैंने मोबाइल को कितने घंटे तक यूज किया, जैसे कि मैंने आज पूरे दिन में तैंतीस मिनट के लिए यूज किया है, तैंतीस बार इसका लॉक खोला है, सोलह नोटिफिकेशंस आए हैं। और अगर आप ये देखना चाहते हो कि मैंने कौन कौन से ऐप्स यूज किए हैं तो यहाँ पे जाना है और देखिए मैंने सेटिंग्स को यूज किया है, कैमरा को यूज किया है, तो वो यहाँ पे आप चूज कर सकते हो कि आपने पूरे दिन में कितने मतलब क्या क्या यूज किया है, कितने घंटे तक अपने मोबाइल को यूज किया है। और यार ये आपको ध्यान में होना भी जरूरी है कि आप अपने मोबाइल के अंदर मतलब ज़्यादा समय किस ऐप को दे रहे हो, क्या कर रहे हो, कितने घंटे दे रहे हो। तो यार अपने मोबाइल के अंदर जाकर ज़रूर देखना कि आपका जो कीमती समय है आप कहाँ पर बिता रहे हो। तो चलिए दोस्तों मैं आपको कुछ कैमरा की सेटिंग्स बताता हूं। जैसे कि यहाँ पे कैमरा के अंदर जाते हैं तो यहाँ पर देखिए नाइट मोड का ऑप्शन मिल जाता है सबसे पहले। जैसे कि नाइट मोड अगर आपको मतलब रात में फोटो क्लिक करनी है ना, तो यार इसके अंदर आकर आप फोटो क्लिक करना, यहाँ पर आपको काफी अच्छी फोटो देखने को मिल जाएगी। अगर पीछे अंधेरा है तो उजाला हो जाएगा। और खास बात यह कि इसके अंदर आपकी बार ओप्पो ने यहाँ पे काफी जूम का भी ऑप्शन दिया है, सिक्स एक्स तक आप इसके अंदर जूम भी कर सकते हो, यानी कि नाइट मोड के अंदर भी। और यहाँ पे वीडियो का ऑप्शन मिल जाएगा। वीडियो के अंदर दोस्तों आप यहाँ पे एक हज़ार अस्सी या सात सौ बीस के अंदर ही वीडियो रिकॉर्ड कर पाओगे। यहाँ पर आपको फोर के का ऑप्शन नहीं मिलेगा। तो अगर आपको कम एमबी में रिकॉर्ड करनी है तो सात सौ बीस पे कीजिए, और ज़्यादा आपको अच्छी क्वालिटी चाहिए तो एक हज़ार अस्सी के अंदर आप यहाँ पे कर सकते हो। और यहाँ पर आपको मिल जाएगा फोटो का ऑप्शन। अब यहाँ पर आप फोटो क्लिक कर सकते हो। नॉर्मली यहाँ पे फिल्टर्स मिल जाएंगे आपको, नेचुरल वगैरह जैसा भी आपको फिल्टर चाहिए यहाँ पे काफ़ी अच्छे अच्छे आपको फिल्टर्स देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पे एआई को भी ऑन कर लीजिए, इससे आपकी जो फोटो है काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाएगी। और यहाँ पे पोर्ट्रेट का ऑप्शन मिल जाता है। इससे क्या होता है दोस्तों, जैसे कि आपकी कोई मतलब पीछे ब्लर वगैरह की फोटो लेनी, काफी अच्छी खासी फोटो आती है, पीछे ब्लर वगैरह हो जाता है, तो आपको पोर्ट्रेट के अंदर फोटो लेनी चाहिए। और यहाँ पर भी आपको काफी सारे फिल्टर्स मिल जाते हैं, जो भी फिल्टर आपका फेवरेट है वो यहाँ पे चूज कर सकते हो। तो यहाँ पे और अगर जो ब्लर है मतलब पीछे जो ब्लर होता है उसको कम ज्यादा करना चाहो तो ये देखिए ज्यादा या कम कर सकते हो अपनी मर्जी से। तो ये भी काफी अच्छा ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है। और जब मोर के अंदर जाओगे तो यहाँ पे प्रो एक्स्ट्रा एचडी के अंदर आपको यहाँ पे ले सकते हो वीडियोज फोटोज वगैरह। और यहाँ पे और चीजें दिखाता हूँ मैं। पेनो स्लो मोशन बनाना चाहते हो तो यहाँ से बना सकते हो, टाइम लैप्स और ड्यूल व्यू वीडियो। और ये देखिए दोस्तों इसके अंदर माइक्रोस्कोप का सबसे अच्छा यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिलता है। जैसे कि मैं दिखाता हूं आपको, ये काफी तगड़ा यहाँ पे देख सकते हो। ये देखिए दोस्तों यहाँ पर देखिए काफी डिटेल के अंदर आपको चीजें देखने को मिल जाएगी कि आपकी जो चीजें हैं वो यहाँ पे कितनी, ये देखिए दोस्तों थोड़ा सा पास में रखना है, पूरी डिटेल देखने को मिल जाएगी कि आपने मतलब एकदम पूरी डिटेल आप देख सकते हो दोस्तों। काफी अच्छी यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है भाई साहब। और यहाँ पे फोर्टी एक्स जूम भी आप कर सकते हो, मतलब यहाँ पे ट्वेंटी एक्स है ये सिर्फ, फोर्टी एक्स जूम करना चाहो तो फोर्टी एक्स भी इसके अंदर जूम कर सकते हो। देखिए दोस्तों यहाँ पर कितना आप जूम कर सकते हो और काफ़ी अच्छी डिटेल आपको देखने को मिल जाएगी यहाँ पे माइक्रोस्कोप के अंदर। और यहाँ पे मोर के अंदर और दिखाता हूँ क्या क्या मिलता है। टेक स्टिकर मिल जाता है, टेक्स्ट स्कैनर मिल जाता है। तो यार दोस्तों आपको कैमरा के अंदर भी काफ़ी अच्छी अच्छी चीज़ें देखने को मिल जाती है, काफ़ी अच्छे ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं। तो चलिए दोस्तों मैं आपको एक बहुत ही ज़रूरी चीज़ बताता हूँ, काफ़ी लोग इसके बारे में पूछ रहे थे। जैसे कि आप पावर बटन को प्रेस करके रखते हो तो यार आपका मोबाइल ऑफ नहीं होता, यानी कि बंद करना चाहो तो कैसे कर सकते हो। तो दोस्तों इसके लिए आपका जो पावर बटन और जो वॉल्यूम अप बटन है इनको साथ में से प्रेस करना है। अब आप यहाँ पे बंद या चालू कर सकते हो। पर ये तो नॉर्मल सी चीज़ है, पर आप चाहते हो कि नहीं यार मुझे मतलब पहले के जैसे करना है कि पावर बटन को प्रेस करके रखूं तो मोबाइल ऑफ हो जाना चाहिए। तो इसके लिए आपको जाना है एडिशनल सेटिंग्स के अंदर और यहाँ पे पावर बटन का ऑप्शन मिल जाएगा और यहाँ पे जाना है और यहाँ पे पावर मेन्यू कर दीजिए। अब मैं दिखाता हूँ आपको, ये देखिए, ये देखिए इसके ऊपर प्रेस करके रखोगे, अब यहाँ से आप इजीली बंद या चालू करना चाहो तो कर सकते हो। तो यार दोस्तों वीडियो काफ़ी लंबी हो चुकी है, इसलिए मैं वीडियो को यहीं पर समाप्त करना चाहूँगा। तो दोस्तों यार ये फ़ोन आपको कैसा लगा और ये वीडियो, ये Hidden Features आपको कैसे लगे आप कमेंट करके ज़रूर बताना। और दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी ना तो यार लाइक ज़रूर कर देना। और दोस्तों अगर चैनल पर आज पहली बार आए हो ना तो यार चैनल को SUBSCRIBE करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए ताकि आप ऐसे ही यूजफुल वीडियोस मिस ना कर पाओ। और दोस्तों अगर आपको मतलब इससे रिलेटेड और भी वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट कर दीजिए, मैं आपके लिए इसके बारे में और भी काफ़ी सारी वीडियोस बना दूंगा। मिलते हैं ऐसे किसी नई वीडियो के अंदर, तब तक के लिए बाय।